आशा वर्करों सहित अन्य आंगनवाड़ी कर्मियों ने अपनी पंद्रह विविध प्रलंबित मांगों को लेकर संविधान चौक में आईटक के बैनर तले धरना आंदोलन किया। इसमें आशा व गट प्रवर्तकों को मानधन की बजाय इक्कीस हजार रुपये वेतन देने, कोरोना काल में काम करने वाली कर्मचारियों को पाँच सौ रुपये रोजाना मानधन देने, एपीएल बीपीएल शर्त रद्द करने सहित अन्य मांगे जिलाधिकारी के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की गई। All India Trade Union Congress से संलग्न महाराष्ट्र राज्य आंगनवाड़ी बालवाड़ी कर्मचारी यूनियन, महाराष्ट्र राज्य आरोग्य खाते आशा व गट प्रवर्तक संगठन, राज्य शालेय पोषण आहार कर्मचारी यूनियन, राज्य ग्रामीण जीवनोन्नति कर्मचारी संगठन के सैकड़ों कर्मियों ने धरना आंदोलन में भाग लिया। मांगों को लेकर जमकर नारेबाजी की गई। आईटक के महासचिव श्याम काले के नेतृत्व में आंदोलन किया गया। आंदोलन को किसान नेता Arun Bankar, state electricity workers federation के Chandrashekhar Maurya, vocational teachers association अध्यक्ष Yugal Rayulu, general insurance employees union के महासचिव प्रशांत दीक्षित ने भी संबोधित कर अपने संगठन की ओर से समर्थन दिया। प्रधानमंत्री के नाम अपनी मांगों का ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा गया। काले ने बताया कि केंद्र सरकार की जनविरोधी नीतियों के खिलाफ एक करोड़ नागरिकों का हस्ताक्षर कर निवेदन भेजने का निर्णय लिया गया।